दोस्तों, अगले तीन महीने में टीवीएस की तरफ से एक नई Electric Scooter देखने को मिलने वाली है। इस बात को कंपनी के सीईओ के एन राधाकृष्णन ने अनाउंस किया है नई Electric Scooter को लेकर। और इसके अलावा Electric Scooter के सेल्स के बारे में भी यहाँ पे बताया है। पिछले क्वार्टर में इन्होंने 48,000 यूनिट बेच चुके थे और उससे पहले वाले क्वार्टर में 29,000 यूनिट ही बेचे थे, यानी मंथ ऑन मंथ और ईयर ऑन ईयर ग्रोथ भी काफी तेजी से हो रही है टीवीएस इलेक्ट्रिक की। और अभी जो Electric Scooter आने वाली है उसका स्पेसिफिक डिटेल्स और कब तक लॉन्च होने वाली है वो एग्जैक्टली नहीं बताया है, लेकिन ये अभी जो टीवीएस के Electric Scooter iQube है उसी मॉडल के सीरीज में आने वाला है या नया मॉडल लॉन्च करने वाले हैं और कौन से प्राइस रेंज में आने वाली है और कितना रेंज देने वाले हैं, इस, और इसके लिए तो इंतजार ही करना होगा हमें तीन महीने। दोस्तों, भारत में बजाज चेतक जितना फेमस था उतना ही फेमस लूना भी था। किनेटिक ग्रुप की तरफ से आने वाली 50 सीसी इंजन की लूना हर गांव हर शहर में देखने को मिलती थी, तो इसी को रीब्रांड करके kinetic green electric Luna launch किया है, जिसकी प्री बुकिंग अभी शुरू किया है। रिपब्लिक डे के चलते हुए 500 देके इसको प्री बुक कर सकते हैं, लेकिन इसकी ऑफिशियल लॉन्च जो है वो फरवरी के फर्स्ट वीक में होने वाली है और इसका परफॉर्मेंस वगैरह तभी पता चलने वाला है। अभी तो प्री बुक करने के लिए पांच सौ रुपए जो टोकन अमाउंट देके प्री बुक कर सकते हैं। और लूना का एक टैगलाइन बहुत ही फेमस था,
चल मेरी लूना।
चल मेरी लूना कहे के, अभी उसको एक्सटेंड करके इस बार पेट्रोल के बिना बढ़ा दिया गया है, यानी पूरा टैगलाइन जो है वो चल मेरी लूना इस बार पेट्रोल के बिना, तो इसी स्लोगन से ये आगे बढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं कितना सक्सेस होने वाली है लूना और क्या रेंज लेके आने वाली है और किस प्राइस रेंज के अंदर आने वाली है। प्राइस के ऊपर और रेंज के ऊपर ही डिपेंड होगा मार्केट में सक्सेस होगा या नहीं। दोस्तों, फोर्ज अपने फुल्ली Electric Car मेकान को लॉन्च किया है, जिसके अंदर दो वेरिएंट ऑफर कर रहा है, मेकान फोर और मेकान टर्बो के नाम से। ये दोनों के अंदर हंड्रेड किलोवाट आवर की बैटरी दी गई है, जिसके अंदर नाइंटी फाइव किलोवाट आवर की बैटरी एक्सेसिबल होने वाली है। बाकी पांच किलोवाट आवर की बैटरी के बारे में तो एक्सप्लेन नहीं किया है। और इस कार के अंदर एट हंड्रेड वोल्टेज वाला आर्किटेक्चर को काम में लिया गया है, जिससे ये कार 270 किलोवाट आवर की डीसी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है, जिससे 21 मिनट्स अगर चार्जिंग पे लगाएंगे तो 10 से 80% चार्जिंग हो जाती है। और इसके अलावा 11 किलोवाट आवर के एसी चार्जर से भी चार्ज कर सकते हैं। अगर रेंज की बात की जाए तो मेकान टर्बो के अंदर 613 किलोमीटर का रेंज बताया गया है और मेकान 4 के अंदर 591 किलोमीटर का रेंज दिया जा रहा है। और इसके अलावा ये दोनों के अंदर ड्यूअल परमानेंट सिंक्रोनाइज मोटर दी गई है सिंगल स्पीड गियर बॉक्स के साथ, जिससे मेकान 4 के अंदर 408 की हार्स पावर मिलती है और 650 एनएम का टॉर्क मिलता है और 0 से 100 किलोमीटर की एक्सेलरेशन सिर्फ 5.2 सेकंड के अंदर पकड़ लेती है। और इसके अंदर टॉप स्पीड 220 किलोमीटर पर आवर की दी गई है। अगर हम मेकान टर्बो की बात की जाए तो इसके अंदर 639 की हार्स पावर दी गई है और 1130 एनएम का टॉर्क मिलता है और 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की एक्सेलरेशन सिर्फ 3.3 सेकंड के अंदर पकड़ लेती है और 260 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड दी गई है। और अगर हम प्राइसिंग की बात की जाए तो मेकान की टर्बो की प्राइस शुरू होती है 1.65 करोड़ के साथ और मेकान 4 की प्राइसिंग अभी रिवील नहीं किया गया है इंडिया के लिए और इसकी डिलीवरी शुरू होने वाली है 2024 के सेकंड हाफ में। दोस्तों, टेस्ला एक नए जनरेशन इलेक्ट्रिक कारों पे काम कर रहा है। इसको लेकर कुछ रिपोर्ट्स निकल कर आ रहे हैं, उनमें बताया जा रहा है कि टेस्ला 2025 मिड में नेक्स्ट जनरेशन इलेक्ट्रिक कारों पे काम करने वाला है अपने टेक्सास के फैक्ट्री में, जिसका कोड नेम रखा गया है रेडवुड। और बताया जा रहा है कि इन कारों की प्राइस जो है वो 25,000 यूएस डॉलर से शुरू होने वाली है। यानी प्राइस कम करके बजट फ्रेंडली कारों को मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है टेस्ला और मार्केट को कैप्चर करना चाहता है। अभी बीवाईडी ने पिछले साल ओवरटेक कर लिया है टेस्ला को, तो एलन मस्क का दिमाग घूम गया, बोला हम भी तैयार करेंगे कम प्राइस के अंदर, जिसको लेना है ले लो, सब ले लो, हम फिर से किंग बनना चाहते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग में। अगर अभी जो फिलहाल जो कार है उसके प्राइसिंग की बात की जाए तो सबसे चीप जो है टेस्ला की मॉडल 3 आती है, जिसका प्राइस 39,000 यूएस डॉलर से शुरू होता है। और ये बजट फ्रेंडली इलेक्ट्रिक कारों के बारे में टेस्ला पहले भी प्रॉमिस कर चुका था, 2020 में ही कहा था कि बजट फ्रेंडली मतलब बजट के अंदर इलेक्ट्रिक कार को लेके आने की कोशिश करेंगे, लेकिन अभी तक नहीं लाया है। एक बार ओवरटेक हो गया तो फिर से काम शुरू हो गया है। दोस्तों रिसेंटली हमने देखा था चाइना की सस्ती इलेक्ट्रिक लैंड क्रूजर LC 300 को, जिसके अंदर वैगनआर का इस्तेमाल किया गया था। तो इसी को लेकर एक और न्यूज निकल कर आ रही है, लेकिन इस बार चाइना से नहीं, इस बार बांग्लादेश से। बांग्लादेश की कंपनी पलकी मोटर ने वैगनआर के अंदर रेंज रोवर का लुक डाल दिया है, यानी सस्ती Electric Range Rover भी मिलना शुरू हो गई है बांग्लादेश में। इतने दिन तो कह रहे थे चाइना ही कॉपी करेगा, तो अब बांग्लादेश भी निकल के आया, लेकिन ना बाबा, इसके जो जितने भी पार्ट्स, स्पेयर पार्ट्स जो भी है, मैक्सिमम चाइना से ही इंपोर्ट कर रहे हैं। तो समझ लीजिए कॉपी कहाँ बनी है और कहाँ पे पेस्ट हो रही है। वैसे वैगनआर के अंदर अगर जान होती तो ये सोच रहा होगा कि इंडिया में तो मेरे मिडिल क्लास में बहुत ही ज्यादा इज्जत है, लेकिन इन सालों को देखो जिसको भी जो भी दिमाग में आ रहा है मेरे को इस्तेमाल करके मॉडिफिकेशन किया जा रहा है। क्या करूं मैं अभी, मर जाऊं कहीं भी कूद के। तो दोस्तों ये थे आज के EV Updates. उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए, और इसी तरह से EV को लेकर अपडेट रहना चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं और फ्रेश EV अपडेट के साथ। Until then bye bye and see you soon.